देखिए दुनिया में आज ये फैशन बन गया है या भारत में ये फैशन बन गया है कि अमेरिका के तट से जो भी आता है वो महत्वपून ही होगा ठीक है? योग भी आज इस देश में इसलिए लोगप्रिय है क्योंकि ये अमेरिकी तट से आया है ये हजारों साल से हमेशा यहीं रहा है, ये माइने नहीं रखता बहुत लोगों को लगता है कि योग को मडोना ने खोजा था मैं लोगों के गुरूप से बात कर रहा था और मैं बस उन्हें कुछ बता रहा था और उधारन के लिए मैंने कहा देखे, आज केजी के बच्चे को भी पता है कि कारबन डायोकसाइड आपके शरीर के लिए खराब है, है ना? पर कोई बोतल में कारबन डायोकसाइड पैक करके कहता है, यही असली चीज है अगर ठीक से मार्केटिंग करके आपको एक खास तरह से बेची जाए तो कारबन डायोकसाइड भी चलेगी तो उन्होंने कहना शुरू किया इस पल में जीओ, इस पल में जीओ, आप एक काम करें कहीं और जी कर मुझे दिखाएं क्या आप कहीं और जी सकते हैं? नहीं, लोग आपको शिक्षा दे रहे हैं, आपको देखना चाहिए कि इस शिक्षा का अधार क्या है? कोई कहता है इस पल में जीओ, ठीक है? आप कहीं और जी कर मुझे दिखाएं कि इस पल में कैसे ना जीएं? क्या ये संभव है? तो ऐसी शिक्षा क्यूं? ओ, धर्ती पर जादातर लोग इस शिक्षा को ऐसे समझना शुरू कर रहे हैं कि आप अतीत और भविश्य के बारे में ना सोचें अगर आप अपने अतीत या भविश्य के बारे में ना सोचें तो जीवन आपको सबक सिखाएगा अगर आप अपने भविश्य के बारे में नहीं सोचते या अतीत को याद नहीं रखते जीवन आपको एक बहुत बुरा सबक सिखाएगा या नहीं? यह सिखाएगा अच्छा होगा अपने भविश्य के बारे में सोचें इस दिमाग को काबिलियत के इस तर तक पहुँचने के लिए लाखों साल लगे अब लोगों को इसे संभालना नहीं आता अब वो कह रहे हैं इसे इस्तिमाल मत करो, बंद कर दो अतीत के बारे में ना सोचो, भविश्य के बारे में ना सोचो आदमी के दिमाग की खुबसूरती है कि अगर आप चाहें तो लाखों साल पीछे देख सकते हैं और लाखों साल आगे देख सकते हैं, है ना हादियों की यादाश बड़ी अच्छी मानी जाती है वो वही चीज़े याद रखेंगे जिनसे उनके जीवन पर फरक पड़ा हो हम वैसे नहीं है, हम उन चीज़ों को याद रख सकते हैं जिनसे किसी के जीवन पर फरक पड़ा हो या ना पड़ा हो हाँ या ना तो हमारा मूल अंतर हमारे और दूसरे जीवों के बीच में ये है कि हम कल की कल्पना कर सकते हैं और हम अतीत को याद कर सकते हैं तो अगर इस पल को थाम लो का मतलब है कि आप अतीत और भविश्य के बारे में ना सोचें तो वो एक कीड़ा मकॉड़ा बनने के लिए कह रहे हैं कि इस पल को थाम लो वो सब ये कर रहे हैं क्या वो ये नहीं कर रहे कीडे मकौडे जानवर पक्षी क्या वो इस पल में नहीं रह रहे पकड रहे हैं पूरी तरह हर जीवन कर रहा है आप भी बात बस ये है कि आपके पास बुद्धी है कि आप इस जीवन में रहकर भी थोड़ा इधर उधर उड़ सकते हैं ये सवभाग्य है ये अजादी आपके पास है आप उसे छोड़ देना चाहते हैं बस इसलिए क्योंकि आपको अपनी बुद्धी मता संभालनी नहीं आती आप इसे नश्ट करना चाहते हैं दरसल कुछ दुर्भाग्य से ये एक महतवपूर्ण विज्ञानिक समाच से आ रही है उनके एक हिस्से से वो कह रही है जब बच्चा पैदा होता है अगर आप अपने दिमाग का एक हि खुश होंगे ये नर्थखारी है अगर आप पूरा दिमाग हटा दें तो सभी शांदार होंगे बिल्कुल कोई परिशानी नहीं उन्हें कभी कोई परिशानी या तनाव या कुछ और नहीं होगा खुश आप उस तरह की खुशी नहीं चाहते हैं है ना आप उस तरह की धिमता को छोड़ना अगर आप अपने सर में गोली मार लें आप शांती पूर्ण हो जाएंगे और शायद दुनिया ही शांती पूर्ण हो जाएगी तो आईए इसे समझते हैं कि ये सब यहां वहां से उठाई हुई आर्थिक कारणों से दुनिया को दी गई चीज़े हैं आप इस पल में कैसे नहीं रह सकते हैं आपको शिक्षा की क्या जरूरत है इस पल में रहो मुझे बताईए अपने दिमाग को संभालने के लिए आपको तरीकों की जरूरत है आपको जीवन के बारे में शिक्षा की जरूरत नहीं है क्योंकि आप जीवन है अगर आप जीव आपको इसे जीवन होना नहीं सिखाना होगा क्योंकि जीवन इस पल में रहे या इस पल को थाम ले का वास्तव में मतलब है जीवित रहना, है ना? तो आप सोचते हैं आपकी मानसिक गतिविधी, आपकी बुद्धी की शमता और काबिलियत आपको जीने नहीं दे रही है, नहीं, यह आपकी जीवन तता का आधार है, यह कई तरीकों से आपकी जीवन तता का ताज है, बहुत साधारन रूप से जीवन आज इस तरह के जीवन तक विकसित हुआ है और आपके पास अब जो cerebral cortex है जिससे आप सभी तरह की बाते सोचते हैं यही इस धर्ती पर जीवन का ताज है ना हाँ यह ना यह जीवन का ताज है और आप इसे छोड़ देना चाहते हैं क्योंकि आप इसे संभालना नहीं जानते यह ठीक से टाइट नहीं बैठ रहा यह बहुत जादा टाइट है ऐसा मत कीजिए अगर आप जीना चाहते हैं जो कि जीवन की एक मात रिच्छा है यह जीना चाहता है पूरी शमता से जीना अगर मैं कहूं आपको पता है कुछ समय पहले मैंने एक नोट लिखकर कहा इशा योग का मतलब जीना पूरी तरह जीना तो लोग सोचते हैं मुझे सबता के साथो दिन पाटी करनी चाहिए ना ना अपने आसपास आप जो करते हैं वो जीवन नहीं है वो जीवन है जो यहां होता है आपके अंदर जो होता है वो जीवन है क्या ऐसा नहीं है आपके आसपास जो होता है बस जीवन का वातावरन है जीवन नहीं जीवन ये है इसका पूरी तरह पता लगाने के लिए पूरी गहराई और विस्तार में अगर आप इसे इसके सभी आयामों में जानते हैं तो आप देखेंगे कि यहां बस ऐसे ही बैठना सबसे सुन्दर चीज है जो आप कर सकते हैं आप जो करते हैं या नहीं करते हैं आपकी चॉइस है हम एक ही कमरे में बैठे हैं एक ही हवा में सांस ले रहे हैं हम एक ही खाना खाएंगे और जिस तरहे मैं इस पल में अपने भीतर हूँ अगर आप मुझे पूरी दुनिया भी दें तो भी मैं ये सौदा नहीं करूँगा क्योंकि ये उससे बड़ा है और हर आदमी ये कर सकता है जब बहरी स्थितियों की बात आती है ये नहीं हुआ है बस इस लिए कि आपने उस दिशा में कभी ध्यान नहीं दिया बस यही वज़े है ना कि इस लिए कि आप कम काबिल है झाल झाल